Hello students, good morning. कैसे आप सभी? I hope कि सभी अच्छे होंगे। तो हम लोग जो अपने प्रीवियस वीडियो में मेटल क्या होता है, नॉन मेटल क्या होता है, इसको हमने देख लिया था। साथ ही साथ ये भी देखा था कि मेटल के फिजिकल प्रॉपर्टीज़ कौन-कौन से हैं। तो वहाँ पे हमने बहुत सारे टर्म्स को डिस्कस किया था, जैसे Malleable क्या होता है, Ductile क्या होता है, लस्टर क्या होता है। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो जा कर के उस प्रीवियस वीडियो में इन सारी बातों को देख लीजिएगा, ताकि आज जो हम लोग नॉन मेटल के फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को पढ़ रहे हैं तो वो आपको अच्छे से समझ में आ सके। तो चलिए बिना किसी देरी के अपने आज के लेक्चर को शुरू करते हैं। तो देखिए, आज का हमारा जो लेक्चर है वो उसका फर्स्ट टॉपिक क्या है कि physical properties of non metal. जैसे हमने फिजिकल प्रॉपर्टीज़ ऑफ मेटल पढ़ा था, मेटल के डिफरेंट डिफरेंट फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को देखे थे, उसमें कुछ कुछ एक्सेप्शंस को देखे थे। तो उसी तरीके से आज हम लोग अपने नॉन मेटल को भी डिस्कस करेंगे। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो लिंक जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जरूर से जाके देख लीजिएगा। देखिए, फर्स्ट पॉइंट क्या है, non metals are solid और gases at room temperature except bromine. जो नॉन मेटल होते हैं वो रूम टेम्परेचर पे, मीन्स नॉर्मल से टेम्परेचर पे क्या होते हैं, सॉलिड और गैसेस होते हैं। क्या होते हैं, सॉलिड और गैसेस फॉर्म में होते हैं। लेकिन, लेकिन जो ब्रोमीन होता है ये भाई साहब बोलते हैं हमको सॉलिड नहीं रहना है, ना ही गैस बन के रहना है, हमको तो लिक्विड में ही रहना है। तो जो ब्रोमीन है, ब्रोमीन रूम टेम्परेचर पे लिक्विड फॉर्म में होते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिए, non metal have low tensile strength but diamond is hardest substance. जो नॉन मेटल होते हैं उनके पास टेंसाइल जो होता है स्ट्रेंथ वो काफ़ी ही लो होता है, लेकिन जो मेटल का टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है वो काफ़ी हाई होता है। ठीक है, लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन है क्या कि डायमंड जो होता है वो सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है। अब यहाँ पे टेंसाइल मीन्स क्या है, टेंसाइल मीन्स हम लोगों को सिंपली याद रखना है कि कौन सा सब्सटेंस कितना हार्ड होता है। जो सब्सटेंस जितना ज़्यादा हार्ड होगा उसका टेंसाइल उतना अधिक होगा, और जो सब्सटेंस जितना कम टेंसाइल होगा वो मतलब कम हार्ड होगा उतना उसका टेंसाइल स्ट्रेंथ कम होगा। तो नॉन मेटल का जो टेंसाइल स्ट्रेंथ होता है वो क्या होता है, काफ़ी लो होता है। लेकिन इसमें भी एक एक्सेप्शन हमको देखने को मिला कि जो डायमंड होता है वो वर्ल्ड का सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस होता है, और इससे हम सभी वाकिफ भी हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। Non metal do not have lustre but silicon and graphite have metallic lustre. अब यहाँ पे वर्ड आया लस्टर।
अगर आपने प्रीवियस वीडियो देखा होगा तो लस्टर का मीन्स आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है तो ज़रूर से देखिएगा ताकि आपको ये जो लस्टर क्या होता है, मेलेबल क्या होता है, ये सारा टर्म आपको क्लियर हो जाए। तो जो नॉन मेटल होते हैं वो क्या होते हैं, उनके पास जो है खुद का लस्टर मीन साइन नहीं होता है, मेटल के जैसे उनके पास शाइनिंग नहीं होता है। लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन है क्या, कि ग्रेफाइट और जो सिलिकॉन होते हैं उनके पास मेटालिक लस्टर होता है, ये इनके पास जो है साइन काफ़ी देखने को मिलता है। नेक्स्ट देखिए, non metal have low melting and boiling point except graphite. जो ग्रेफाइट एंड डायमंड, जो नॉन मेटल होते हैं उनका मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट का होता है काफ़ी लो होता है, लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन है। कौन कौन, ग्रेफाइट एंड डायमंड, इनके जो मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट होते हैं वो हाई होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, non metal are bad conductor of heat and electricity. जो नॉन मेटल होते हैं वो बेसिकली क्या होते हैं, हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के बैड कंडक्टर होते हैं, अपने से होकर इलेक्ट्रिसिटी को कंडक्ट नहीं होने देते हैं, ठीक है। लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन है क्या, graphite is a good conductor of heat and electricity. जो ग्रेफाइट होता है वो अपने से होकर इलेक्ट्रिसिटी को पासेस होने देता है। आप लोग के घर में, आप लोगों के जो स्टेशनरी ऑब्जेक्ट है उसमें आपको ग्रेफाइट देखने को मिल जाएगा। अब वो कैसे, तो वो जो आप लोगों का पेंसिल है ना, पेंसिल पेंसिल जो बनता है वो ग्रेफाइट से ही बनता है, तो आप लोगों के पास भी ग्रेफाइट है, ठीक है। अगर आप लोगों को विश्वास नहीं होता तो आप लोग जो है इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करके उससे देख सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होता है, ठीक है, लेकिन सावधानी से कीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, non metals are non sonorous. अब ये सोनरस क्या होता है, तो ये हमने प्रीवियस वीडियो में पढ़ा है। देखिए, जो मेटल्स होते हैं उनके पास कोई साउंड जनरेशन नहीं होता है, वो साउंड जनरेट नहीं करते हैं, ठीक है, उसी को बोलते हैं सोनरस। जो नॉन मेटल होते हैं वो साउंड जनरेट नहीं करते हैं। जैसे एक आपके पास, अ, प्लास्टिक है, ठीक है, प्लास्टिक को आप पीटिएगा और आपके पास एक इस, अ, ये कोई सा मेटल का, पीतल का, ठीक है, ग्लास है, उसको आप पीटिएगा तो दोनों में काफ़ी डिफरेंस देखने को मिलेगा। जो पीतल है वो काफ़ी ज़्यादा सोनरस होगा, तो जो नॉन मेटल होते हैं वो नॉन सोनरस होते हैं, ठीक है। Non metal have low density, non metal के पास क्या होता है, डेंसिटी भी कम होता है। Non metal are non malleable, जो नॉन मेटल होते हैं वो नॉन मेलेबल भी होते हैं।
Non-metals are non ductile except carbon fibre. जो नॉन मेटल होते हैं वो Ductile भी नहीं होते हैं, लेकिन इसमें भी एक्सेप्शन है क्या, carbon fibre. Carbon fibre ductile होते हैं। तो अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा तो वहां से जाके ज़रूर देख लीजिएगा, तो आप लोगों को सोनरस क्या होता है, Ductile क्या होता है, Malleable क्या होता है, लस्ट्रस क्या होता है, ये सारा कुछ आपको क्लियर हो जाएगा, ठीक है। आज के वीडियो, वीडियो में जो हम लोग इसको फिर से डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं आप और आप लोगों को केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़ने से पहले मैंने सोचा कि कुछ कुछ जो है आप लोग एलिमेंट्स के नेम और उसके सिंबल याद रखिएगा, जो कि अभी से लेके जो ना आपको काफ़ी आगे तक इसकी ज़रूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, तो क्यों ना इसको अभी से ही हम लोग प्रिपेयर करते चलें, ठीक है। हम लोगों को इस तरीके से नहीं पढ़ना कि हम लोगों के सिलेबस में बस जितना ही उतना ही पढ़ें, जितना हम लोगों को नॉलेज आ सकता है उसके अकॉर्डिंग हम लोगों को पढ़ना है, ठीक है। चाहे वो नॉलेज हमको छोटी-छोटी बातों से आए या फिर सिलेबस से आगे जाने पर आए, ठीक है, और लेकिन उसको हमको भले पढ़ते जाना है, ठीक है। चलिए देखिए अब यहाँ पे क्या, 1 gram of gold can be drawn into 2 kilometre long wire. जो गोल्ड है, गोल्ड के 1 ग्राम को, गोल्ड के 1 ग्राम को अगर हम क्या करते हैं, वायर बनाना शुरू करते हैं उससे, तो हमको कितना लंबा वायर मिलेगा, 2 किलोमीटर लंबा इतना वायर मिलेगा सिर्फ 1 ग्राम गोल्ड से, सोच सकते हैं। तो ये इंटरेस्टिंग फैक्ट कैसा लगा, काफ़ी अच्छा था ना। चलिए अब वो रिमेम्बरिंग, uh, एलिमेंट्स कौन-कौन से जो हमको याद रखने हैं, तो देखिए यहाँ पे मैंने उसके नाम लिख दिए गए हैं, एक बार मैं पढ़ के बता देता हूँ और आप लोगों को इसको रिमेम्बर रखना है, ठीक है, रटना नहीं है, बस डेली जो है 1 से 2 बार बस इसको देखते रहना है, ठीक है। अब देखते रहना नहीं, ऐसा करके खड़े होके देख रहे हैं, ऐसे नहीं देखना है, इसको पढ़ पढ़ के कम से कम 1 से 2 बार इसको पढ़ना है, ठीक है। देखिए हाइड्रोजन, ठीक है, हाइड्रोजन का सिंबल क्या होता है, एच। हीलियम, हीलियम का सिंबल क्या होता है, एच ई। कार्बन, कार्बन का सिंबल क्या होता है, सी। नाइट्रोजन, नाइट्रोजन का सिंबल एन। ऑक्सीजन, ऑक्सीजन का सिंबल ओ। सोडियम, सोडियम का सिंबल क्या होता है, N A. Magnesium symbol M G. Aluminium symbol A L. Silicon symbol S I. Phosphorus symbol P. Chlorine symbol C L, sorry sulphur, sorry silicon पे थे ना, phosphorus P, sulphur S, chlorine C L, potassium K, calcium C A, manganese M N, iron F E, cobalt C O, nickel N I, copper C U, zinc Z N, silver A G, tin S N, tungsten W, platinum P T, gold A U, mercury H G, lead P B, uranium U.
तो ये जो है बोर्ड पे लिखे गए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एलिमेंट है जिनको आपको याद रखना है, ठीक है। तो इसको कम से कम आपको एक से दो बार ज़रूर रीडिंग देना है डेली, ताकि ये बिना रटे हुए आपको याद हो जाए और ये काफ़ी लॉन्ग टाइम के लिए आपके काम के लिए आने वाला है, ठीक है। तो इसको ज़रूर से याद कर लीजिएगा। अब हम लोग अपने नेक्स्ट लेक्चर में मिलेंगे। ये जो हमने नॉन मेटल और मेटल पढ़ा है उसके फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को हमने पढ़ लिया, तो अब हम लोग इसके केमिकल प्रॉपर्टीज़ को भी जानेंगे और हम लोग थोड़ा सा मेटल और नॉन मेटल के बारे में जो है जानकारियाँ हासिल करेंगे, ठीक है। तो हम लोग मिलते हैं अपने नेक्स्ट लेक्चर में chemical properties of metal and non metal के साथ। तो तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।